यूपी के वजीर दानिश आज़ाद ने जी मीडिया से खास बातचीत की और कहा कि आने वाले 100 दिनों में Uttar Pradesh में अक़लियती महकमे की तरक्की के लिए एजेंडा तैयार किया गया है। इस दौरान और क्या कुछ कहा उन्होंने, सुनिए।
हमारे साथ मौजूद हैं अल्पसंख्यक विभाग के मंत्री हैं दानिश जी। सौ दिन का क्या एजेंडा है दानिश जी, क्या किन किन चीज़ों पे फोकस करना है और कैसे आगे बढ़ना है?
एजेंडा स्पष्ट है विकास का, और 100 दिन में हम कैसे अपने विभाग के माध्यम से माइनॉरिटीज़ के लिए और अच्छा कर पाएंगे, इस दिशा में हम काम कर रहे हैं। आने वाले 100 दिनों में आप देखेंगे कि हम माइनॉरिटीज़ के एजुकेशन के लिए, उनके एम्पावरमेंट के लिए, उनके एम्प्लॉयमेंट के लिए इस दिशा में ठोस कदम बढ़ाने जा रहे हैं। बीते 5 साल में हमारी सरकार ने बहुत से बेहतर काम किए हैं अल्पसंख्यकों के लिए, और आने वाले दिनों में हम और उस, कैसे उसको और बेहतरीन कर पाएंगे, इस दिशा में हम काम कर रहे हैं। कैसे हम अल्पसंख्यक के जो मदरसे हैं, जो हमारे माइनॉरिटीज इंस्टीट्यूशंस हैं, वहाँ के सिलेबस के लिए एक अलग से ऐप डेवलप करें ताकि जो बच्चों की शिक्षा है वो और सुलभता से उन्हें हासिल हो पाए। इसके साथ साथ जो अल्पसंख्यक बाहुल बस्तियां हैं वहाँ के पेयजल सुविधाओं को और अच्छा करने के लिए भी हम आ, काम कर रहे हैं। साथ ही साथ जो हमारे अल्पसंख्यक ऐसे लोग हैं जो कि गरीबी रेखा से नीचे हैं, उनके बेटियों के शादी के लिए अनुदान के लिए भी हम प्लान कर रहे हैं ताकि वो आसानी से हमारी जो अल्पसंख्यक बेटियां हैं, हमारी बहनें हैं, उनकी शादियां हो पाएं।
अभी तक कयास ही चल रहा है शिवपाल सिंह यादव को लेकर के, अब आजम खान को लेकर के भी बातचीत हो रही है। मतलब कि समाजवादी पार्टी का जो एम वाई समीकरण है वही साफ तौर पर अब अखिलेश से नाराज दिख रहा है, अपने समाजवादी पार्टी के विजन से नाराज दिख रहा है। क्या लगता है आपको, क्या वजह है?
देखिए, वजह यह है कि जो इन लोगों का गठजोड़ था वो सत्ता के लालच में था, और अब सत्ता जब हासिल नहीं हुई तो इस तरह की फूट सामने आनी लाजमी है। और जिसको भी विकास पसंद है, जिसको भी राष्ट्रवाद पसंद है, उसको भारतीय जनता पार्टी अपने आप पसंद आने लगेगी। तो ये तो अखिलेश जी को सोचना चाहिए कि उनके पार्टी के जो शीर्ष नेतृत्व है, जो शीर्ष नेता हैं, वो इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं। और जनता को तो ये पहले ही समझ में आ गया था कि इनकी नीयत साफ नहीं है।